बस वीडियो शुरू करने से पहले आपको बता दूं कि इस वीडियो में आपके लिए एक सरप्राइज है। आज की वीडियो में अपने कान, नाक, आंख सब खुले रखना,
क्योंकि आप लोगों को हम देंगे मौका दस हजार रुपए के गिव अवेज जीतने का, जिसको जीतकर आपका रॉब वैसे ही बढ़ जाएगा जैसे इंडस्ट्री में Rohit Shetty का रॉब बढ़ा हुआ है।
भैया मोच आने पर गरम पट्टी और पैंडेमिक के टाइम इंडस्ट्री के लिए Rohit Shetty बहुत आराम देते हैं।
एक टाइम जब फिल्में सीधे ओटीटी पर या फिर फ्लॉप वाले बैग में जाने लगी थी, उस टाइम Rohit Shetty ने सूर्यवंशी निकाली। वो 2021 में बॉलीवुड की इस साल की हाईएस्ट ग्रॉसर है। साल भर से सबने ट्राई किया, लेकिन हिंदी सिनेमा का वो रिकॉर्ड उस साल कोई नहीं तोड़ पाया। शेट्टी लोगों का काम होता ही ऐसा है।
गोलमाल फ्रेंचाइजी इंडिया की one of the most successful franchise आज भी है,
जहां हाउसफुल और welcome जैसी सक्सेसफुल फ्रेंचाइजी अपने सीक्वल, ट्रीक्वल और आगे कई सारे पार्ट्स में वो मजा नहीं दिया,
लेकिन Rohit Shetty की फिल्में लगातार अच्छा परफॉर्म करती रही। अब उनकी इस साल के एंड में आने वाली Cirkus Movie का ट्रेलर रिलीज हो गया है। अब देखो, इस फिल्म को कई लोग संजीव कुमार की अंगूर फिल्म की रीमेक बता रहे हैं। खैर, ये फिल्म भी किसी भी इंडियन फिल्म की रीमेक नहीं है, बल्कि उसी नॉवेल की एडॉप्टेशन है जो शेक्सपियर साहब ने लिखी थी। Rohit Shetty भी बार बार यही कह रहे हैं।
इसके ट्रेलर में वो नजर भी आ रहा है जहां Ranveer Singh और वरुण शर्मा डबल रोल्स में नजर आ रहे हैं। एक सर्कस का पूरा प्लॉट दिखाया गया है जहां रणवीर इलेक्ट्रिक वायर्स को पकड़े करतब दिखाते हैं, उसका असर एकदम जुड़वा फिल्म की तरह दूसरे वाले रणवीर पर भी दिखता है।
अब सिचुएशनल कॉमेडी करने में Rohit Shetty के पास गोल्ड मेडल है। वही चीज इसमें Johny Lever, Sanjay Mishra, सिद्धार्थ जाधव, Mukesh Tiwari जैसे कॉमेडियंस के साथ दिखाई देती है। Pooja Hegde और जैकलीन के साथ सिक्सटीज की ये कॉमेडी Rohit Shetty ब्रांड को साथ लेकर चलती है।
तीन मिनट अड़तीस सेकंड का ये ट्रेलर कई सारे डायलॉग्स भी देता है,
जैसे खुद के पैर छुओ, that is called self respect, <laughs> या अजीबो गरीब होगे तुम, हम अजीबो अमीर हैं। ये सुनने में काफी सिली लगते हैं लेकिन इंपैक्ट डालते हैं।
ऐसा ही इंपैक्ट डालती है पॉकेट एफएम की ऑडियो सीरीज। जितनी सिमिलैरिटी इन दोनों रणवीरों में है, ऋषि सुनक और आशीष नेहरा में है, उतनी लक्ष्मण अग्रवाल और लकी में है। आप पूछेंगे लक्ष्मण और लकी कौन है, तो आपको याद दिला दूं, लास्ट टाइम मैंने आपको एक ऑडियो सीरीज शूरवीर के बारे में बताया था। उसके बाद तुम्हारे भाई को लग गई ऑडियो सीरीज सुनने का चस्का, एकदम वैसे ही जैसे सूर्या भैया को आजकल रन बनाने का चस्का लगा है। जब इंटरनेशनली ऑडियो एंटरटेनमेंट को इतना भाव मिल रहा है तो हम हिंदुस्तानी पीछे क्यों रहे?
और आपका भाई तो वैसे भी आरजे है, रेडियो पर एंटरटेन करता है, लेकिन audio shows full on entertainment है, जिसका जिम्मा उठा रखा है पॉकेट एफएम ने, जो एकदम नेटफ्लिक्स जैसा है बट फॉर ऑडियो।
इसी में कहानी है Insta Millionaire की, जो लक्ष्मण उर्फ लकी की कहानी है। लकी दिल का अच्छा है लेकिन जेब से कच्चा है, इसी वजह से स्टोरी में पूरा बवाल है। अपनी गरीबी का मजाक उड़ता देख लकी हमेशा बुरा महसूस करता है।
कोड में खाज ये कि इनकी गर्लफ्रेंड जिसके लिए लकी गधा बनकर पैसे कमाता था, वो भी इनके दुख की कढ़ाई में और तेल डाल देती है
और इनको छोड़कर किसी करोड़पति रईस दोस्त राहुल के पास चली जाती है, जिसे लकी रंगे हाथ पकड़ लेता है। तो ये बड़ी सिंपल सी कहानी है, इसमें ट्विस्ट कहाँ है? ट्विस्ट है ना भाई, दरअसल उस होटल में लकी घुसंड मार देता है, तब पता चलता है कि वो दोस्त किसी एमएलए का बेटा है। अब लकी को उससे माफी भी मांगनी है।
अब इतना कहानी बता रहे हैं तो आइए उसकी एक झलक भी दिखा देते हैं आपको।
जब लकी को देख एमएलए अपनी कुर्सी से खड़ा होता है और अपने हाथ जोड़े लकी की तरफ बढ़ते हुए कहता है,
लकी भाई, आपने क्यों तकलीफ़ की? मुझे बुला लिया होता।
ये एमएलए लकी से इस तरह क्यों पेश आ रहा है? कौन है ये लकी?
आखिर क्या है लकी का सच? ऐसा क्या राज है लकी का जो उसके कॉलेज में कोई नहीं जानता? अगर लकी गरीब था तो वो क्या कर रहा था उस बैंक में जहां अकाउंट था सिर्फ रईस लोगों का? क्या लकी कोई पैसे वाला है जो गरीब होने का नाटक करता है, या वो है कोई बड़ा क्रिमिनल?
भाई मेरा मन कर रहा है अभी इस पूरी सीरीज को सुनने का कि वो एमएलए का लड़का अब करेगा क्या, डिम्पल का क्या होगा और लकी के पास इतने पैसे कैसे आए।
तो देखो सुन लो पॉकेट एफएम पर, जहां Insta Millionaire अवेलेबल है, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है, फटाफट से उस पर क्लिक करके इसको डाउनलोड करोगे तो दस हजार रुपए के गिव अवेज भी आपका इंतजार कर रहे हैं। आपको पॉकेट एफएम के इंस्टाग्राम पर जाकर डीएम यानी डायरेक्ट मैसेज करके बताना है कि लकी को बैंक सुप्रीम कार्ड किस एपिसोड में देता है,
और साथ ही आपको भेजना है पॉकेट एफएम की ऐप से उस एपिसोड का स्क्रीनशॉट। लकी विनर्स का नाम अगले वीडियो के कमेंट सेक्शन में डाल दूंगा, पर आप इसका जवाब सिर्फ और सिर्फ पॉकेट एफएम के इंस्टाग्राम पर डीएम के जरिए बता सकते हो।
अब आगे बढ़ते हैं। तो ट्रेलर देखने के बाद मेरे मन में तीन ख्याल आते हैं। पहला, क्या ये फिल्म हिंदी मूवी इंडस्ट्री को दोबारा से खड़ा करेगी? क्योंकि Drishyam 2 भले ही ब्लॉकबस्टर बन गई हो,
लेकिन पिछले दो सालों में इतना सूखा पड़ चुका है कि ऐसी छिटपुट बूंदाबांदी से जमीन गीली नहीं होगी। लगातार झमाझम हिट बारिश चाहिए जो अभी तक नहीं मिली है। दूसरा ये कि क्या ये कुछ नया ऑफर करती है?
अब देखो हमारे यहाँ आज की जनरेशन थ्री लाइन में ऊपर का व्हाट्सएप मैसेज भी नहीं पढ़ती, तो नॉवेल क्या ही पढ़ेगी। पुरानी फिल्में उन्होंने देखी होंगी,
ऐसे में फिफ्टी फिफ्टी चांसेस हैं। ऐसे में ये फिल्म कितना इंप्रेस कर पाएगी, क्योंकि स्टार कास्ट बहुत बड़ी है, कलाकार भी बहुत है। तीसरा, ये फिल्म आ रही है तेईस दिसंबर को, जहां रीजनल और नेशनल दोनों लेवल पर टक्कर इसको मिलेगी। सबसे बड़ा पहाड़ तो अवतार टू है, जो इसके रिलीज के एक हफ्ते पहले आएगी। बाकी रीजनल एरियाज में भी फिल्में हैं, ऐसे में ये कहाँ टिकेगी? खैर टिकने का मालूम नहीं, लेकिन आप डिस्क्रिप्शन में जाओ, वहां टिक जाओ,
लिंक दिया है उस पर क्लिक करके पॉकेट एफएम को डाउनलोड करो और सुनो Insta Millionaire.
बाकी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। जल्दी मिलते हैं एक और कड़क वीडियो के साथ, only on this channel. Bye bye, take care, जय हिंद।